बिग बॉस 13 में जब टास्क होते थे तो दिल और दिमाग की जंग होती थी। कुछ लोग दिल से खेल जाते थे, कुछ लोग दिमाग से खेल जाते थे। लेकिन यहाँ पर भी sidnaaz को तोड़ने की और उनके बीच गलतफहमी पैदा करने की कोशिशें बेतहाशा हुई हैं। कुछ लोगों ने दोस्ती की आड़ में ये कोशिश की और कुछ लोगों ने दोस्त बनकर पीठ में छुरा घोंपने की कोशिश की। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पारस माहिरा की। प्यादा टास्क में शहनाज ने जो किया और सिद्धार्थ ने जो किया वो तो सबने देखा, लेकिन एक कॉन्वर्सेशन ऐसी जो पारस और माहिरा के बीच चल रही थी, जिससे पता चल रहा था कि ये लोग sidnaaz से कितना ज्यादा जेलस हैं। जेलस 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 जो हमेशा शहनाज को टैग देते आए हैं, असल में जेलस कौन है और sidnaaz को तोड़ने की कोशिश कौन कर रहा है और किसके दिमाग में इतनी गंद भरी हुई है, सारी ही बातें शेयर करेंगे हम आपके साथ अपने इस वीडियो में। तो प्लीज इस मोमेंट को जरूर पूरा देखिए, हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। प्यादा टास्क जिसमें शहनाज बहुत ज्यादा हर्ट हुई थी, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि टीम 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 खेला जा रहा था। सिद्धार्थ एक अलग टीम में था और टीम में रहते हुए भी वो अकेला था, क्योंकि वो टीम ऐसी थी जो सिद्धार्थ की पीठ में छुरा घोंपने के लिए बिल्कुल तैयार थी। और एक दूसरी टीम जो कि sidnaaz के अलग होने का बस वेट ही करती थी। सिद्धार्थ और शहनाज में अगर लड़ाई हो जाती थी तो ये लोग भी अपनी रोटियां सेकने वहां पर पहुंच जाते थे। आसिम, विशाल और रश्मि ने एक चाल चली थी जिसके जरिए वो चाहते थे कि शहनाज उनकी टीम वालों को वोट करे, लेकिन शहनाज कभी ऐसा नहीं कर सकती। जहां सिद्धार्थ होता है तो वहां वो सिद्धार्थ को ही चुनती है। हाँ, जिस गेम में अगर सिद्धार्थ नहीं है तो फिर वो किसी की तरफ से खेले, वो उसकी मर्जी होती है। लेकिन जब सिद्धार्थ किसी गेम में या किसी टास्क में शामिल है तो शहनाज की लॉयल्टी सिर्फ और सिर्फ सिद्धार्थ के लिए होती है। इस टास्क में शहनाज बहुत ज़्यादा हर्ट हुई थी क्योंकि सिद्धार्थ को एक गलतफहमी हो गई थी कि दो प्यादे बढ़ाने हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि एक ही प्यादा बढ़ाना है और वो एक प्यादा आरती का बढ़ा चुका था, दूसरा वो शहनाज का बढ़ा था, लेकिन थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई और शहनाज इस बात से बहुत ज़्यादा हर्ट हुई। ये तो हुई हमारे sidnaaz की बात। और रूठना मनाना हमारे sidnaaz की एक अपनी अलग फीलिंग है। ये लोग एक दूसरे से रूठते भी हैं और एक दूसरे को मना भी लिया करते हैं। जो जख्म ये एक दूसरे को देते हैं ना, उसे हील भी ये खुद ही करते हैं। जो दर्द इन्हें मिलता है प्यार में, वो इनके प्यार को और भी ज़्यादा पक्का और मजबूत कर देता है। इनके बीच में कभी किसी को आने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, आने की कोशिश बहुत सारे लोग करते हैं। तो इस टास्क के बाद एक कॉन्वर्सेशन हो रही थी पारस और माहिरा के बीच की ये कॉन्वर्सेशन, जो आधी ही टीवी पर सुनाई गई, लेकिन अनसीन में ये एक पूरी कॉन्वर्सेशन सामने आ चुकी है।
इस प्यादा टास्क में माहिरा ने तो पारस का प्यादा चलाया था और उसे उम्मीद थी कि पारस भी उसी का प्यादा चलाएगा, लेकिन यहाँ पर पारस ने एक चाल चली और उसने sidharthshukla का प्यादा बढ़ाया और ये दिखाया कि मैं तेरा सच्चा दोस्त हूँ और तेरी लॉयल्टी भी मेरी तरफ होनी चाहिए। खैर, यहाँ पर जो कॉन्वर्सेशन चल रही थी, यहाँ पर पारस क्लैरिफिकेशन दे रहा है अपनी माहिरा को, क्योंकि माहिरा भी हर्ट है भाई, पारस ने जो उसका प्यादा नहीं चलाया। तो यहाँ पर एक सच पारस उगलता है। वो कहता है कि मैंने सिद्धार्थ का प्यादा इसलिए चलाया कि उसके जो वोट है या उसके फैंडम के जो वोट है वो मुझे मिले, क्योंकि बहुत अच्छे से पारस समझ चुका था कि sidharthshukla का जो बाहर फैंडम है वो बहुत स्ट्रांग हो चुका है। तो वो चाहता था कि सिद्धार्थ के जो फैंस हैं वो पारस या माहिरा को वोट करें उनके दोस्त समझकर, क्योंकि सिद्धार्थ तो इस वीक सेफ हो चुका है तो उसके बदले के वोट वो उनके दोस्तों को देंगे। तो यहाँ पर वो इस गेम को इस तरह से खेल रहा था। आगे पारस ने कहा कि इस तरह से शहनाज से भी उसका बायकॉट हो जाएगा और जो ही sidnaaz sidnaaz करते हैं उस चीज़ का भी यहाँ पर बायकॉट हो जाएगा। मतलब शहनाज से और sidnaaz से भाई इतनी ज़्यादा जेलेसी थी पारस को कि वो उन्हें तोड़ने के लिए कुछ भी कर सकता था। ये तो हुई दो बातें, और आगे तीसरी बात पारस ने कही कि सिद्धार्थ को ऐसा लगेगा कि मेरी वजह से वो आगे बढ़ा, ये टैग उस पर हमेशा के लिए लग जाएगा कि मैंने उसे बचाया तो वो इस टास्क में आगे बढ़ा और आगे तक पहुंचा। तो ये है पारस की गंदी चाल। ये पूरी की पूरी कॉन्वर्सेशन अनसीन में दिखाई गई है और माहिरा और पारस का गंद दिमाग, गंदा खेल सामने आ चुका है। दो प्यार करने वालों के बीच में इस तरह से आना और दोस्ती की आड़ में छुरा घोंपना, सचमुच ये बहुत बहुत ही गलत बात है जो सिर्फ और सिर्फ पारस कर सकता है। बहुत ही कनिंग नेचर है उसका जो कि इस तरह की चीजों से सामने आता है। हाँ, आसिम ने भी कभी सिद्धार्थ का या शहनाज का या sidnaaz का भला नहीं चाहा, लेकिन वो जो था मुंह पर था, वो दुश्मन था पीठ पीछे भी और दुश्मन सामने भी था। लेकिन पारस, माहिरा और ये जो पूरी की पूरी टीम थी वो सामने दोस्ती दिखाती थी, लेकिन पीठ पीछे इन लोगों की सबसे बड़ी दुश्मन सिद्धार्थ की सो कॉल्ड टीम ही थी। मैंने ये क्लिप आज देखी इंस्टा पर तो मुझे लगा यार इसके बारे में तो ज़रूर आप सभी फैंस से बात करना चाहिए, क्योंकि इस तरह के मोमेंट फैंस देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, इन पर बात करना पसंद करते हैं। वेल गाइस, क्या कहेंगे आप इस पर, क्या लगता है आपको? कमेंट में आकर अपनी फीलिंग ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। Thanks for watching guys.